हेलो दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं atk mohan bagan fc और sc east bengal fc के बीच जो मैच होने वाला है सेकेंड राउंड का मैच, उस मैच के प्रीव्यू के बारे में। तो दोस्तों वीडियो में आगे बात करने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। दोस्तों दोनों ही टीम चाहेगी इस मैच से तीन पॉइंट लेना और खासकर atk mohan bagan fc चाहेगी दोस्तों इस मैच से तीन पॉइंट लेकर मुंबई सिटी एफसी से पॉइंट्स का फासला बढ़ा दे और sc east bengal fc भी चाहेगी कि इस मैच को जीतकर और बाकी जितने भी उनके मैचेस बचेंगे वो भी मैच जीतकर एक अच्छे पोजीशन पे आईएसएल सीजन सेवन ख़त्म किया जाए। और atk mohan bagan fc अगर इस मैच से जीत जाती है तो उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है, हम सभी को पता है कि जो आईएसएल का टॉप करेगा वो एसीएल यानी एएफसी चैंपियंस लीग खेलने का मौका मिलेगा उनको दोस्तों। तो दोस्तों sc east bengal fc का शुरुआत इस सीज़न अच्छा नहीं हुआ बिल्कुल भी, और ब्राइट एनाबोकारे के आ जाने के बाद ईस्ट बंगाल एफसी का प्रदर्शन बहुत ही ज़्यादा शानदार रहा और वो काफ़ी ज़्यादा अनलकी भी रहे। जिस मैच में sc east bengal fc को तीन पॉइंट मिलना चाहिए था वहाँ उनको एक पॉइंट ही मिल रहा था और sc east bengal fc का प्रदर्शन बहुत ही ज़्यादा शानदार रहा था, वो काफ़ी ज़्यादा अनलकी रहे। और वहीं अगर atk mohan bagan fc के बारे में बात किया जाए तो कोच एंटोनियो लोपेज हबास फिर से अपनी टीम को प्लेऑफ्स में पहुंचाने में कामयाब हो चुके हैं दोस्तों, और वो फेवरेट टीम है आईएसएल की ट्रॉफी जीतने का और आईएसएल का लीग टेबल जीतने का दोस्तों। और atk mohan bagan fc पिछले चार मैचेस से लगातार जीत रही है दोस्तों, और मैं बोलूँ तो ये मैच 50-50 होने वाला है, क्योंकि दोस्तों कोलकाता डर्बी हमेशा ही 50-50 से ही शुरू होता है दोस्तों। अगर sc east bengal fc अभी पॉइंट्स टेबल के नौवें स्थान पर है और atk mohan bagan fc अभी टॉप पर है, तो ये मत सोचिए कि मुकाबला एक तरफा होने वाला है, ये मैच दोनों ही तरफ से बराबर का होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो शुरुआत करते हैं मोहन बागान एफसी की टीम से। तो कोच एंटोनियो लोपेज हबास 4-4-2 फॉर्मेशन इस मैच में यूज करने वाले हैं, जैसा कि वो पिछले चार मैचेस से कर रहे हैं। तो गोल पर खेलेंगे दोस्तों अरिंदम भट्टाचार्य और राइट बैक में होंगे प्रीतम कोटाल, सुभाषिस बोस होंगे लेफ्ट बैक में, और दो सेंट्रल बैक के खिलाड़ी होंगे संदेश झिंगन और टीरी, और दो होल्डिंग मिडफील्डर होंगे कार्ल मैक्यू और लेनी रॉड्रिगेस, और राइट विंग के खिलाड़ी होंगे मनवीर सिंह और लेफ्ट विंग के खिलाड़ी होंगे डेविड विलियम्स, और सेकंड स्ट्राइकर यानी कि अटैकिंग मिडफील्ड में होंगे मार्सेलिनो और सेंट्रल फॉरवर्ड के खिलाड़ी होंगे दोस्तों रॉय कृष्णा। तो चलिए अब हम बात करते हैं sc east bengal fc के प्लेइंग इलेवन के बारे में।
तो दोस्तों SC east Bengal FC हर मैच में 4-4-2 फॉर्मेशन यूज कर रही है और इस मैच में भी बहुत ज़्यादा चांस है कि 4-4-2 फॉर्मेशन यूज करे। तो गोल पर खेलेंगे सुब्रोतो पॉल और राइट बैक के खिलाड़ी होंगे सार्थक गुलोई और लेफ्ट बैक के खिलाड़ी होंगे दोस्तों नारायण दास और दो सेंटर बैक के खिलाड़ी होंगे डेनी फॉक्स और राजू गायकवाड़ और दो सेंट्रल मिडफील्डर के खिलाड़ी होंगे जैक्स मगोमा और दोस्तों स्टेनमैन और लेफ्ट विंगर होंगे सौरभ दास और राइट विंगर होंगे दोस्तों अंकित मुखर्जी और दो सेंट्रल फॉरवर्ड के खिलाड़ी होंगे ब्राइट एनाबोकारे और एंथोनी पिल्किंटन। तो दोस्तों इस मैच में बहुत ही ज़्यादा क्रेज़ होने वाला है क्योंकि कोलकाता डर्बी है और ये मैच 50-50 से शुरू होगा। तो दोस्तों देखना ये कि कौन सी टीम तीन पॉइंट लेने में कामयाब होती है। आपको क्या लगता है दोस्तों, आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो चलिए दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।